हेलो फ्रेंड्स, यदि आपका आखिरी महीना चल रहा है और आपको डॉक्टर ने बताया कि आपके बच्चे का वज़न कम है और अब आपको चिंता हो रही है कि अब आप क्या करें, तो मैं dr sushila saini gynecologist and obstetrician आज आपके इसी सवाल का जवाब देने जा रही हूँ कि यदि आखिरी महीने में यानी कि आठवें नौवें महीने में डॉक्टर आपको ये कह रहे हैं कि आपके बच्चे का वज़न बहुत कम है, तो डेफिनेटली हमें चिंता होना स्वाभाविक है। बट अब करना क्या है ये सोचना ज़रूरी है, क्योंकि आगे ही बढ़ा जा सकता है, पीछे नहीं हट सकते। तो ऐसी स्थिति में यदि जब भी डॉक्टर आपको ये बताते हैं कि आपके बच्चे का वज़न कम है, जितना होना चाहिए उतना वज़न नहीं है, तो उसका कारण ढूंढना पड़ेगा कि आखिर कारण क्या है और बच्चे की मैच्योरिटी क्या है, एग्जैक्ट वज़न कितना है। तो सबसे पहले हम इस स्थिति में हमें एक डिटेल सोनोग्राफी की ज़रूरत पड़ेगी और ऐसी स्थिति में हम एक रंगीन सोनोग्राफी यानी कि कलर डॉपलर एडवाइस करते हैं। कलर डॉपलर के द्वारा ये असेसमेंट किया जाता है कि बच्चे को जो ब्लड फ्लो है यानी कि जो खून की सप्लाई है वो प्रॉपर जा रही है या नहीं जा रही है। जनरली जो बच्चे का वज़न कम होता है तो प्लासेंटा का कोई एबनॉर्मेलिटी होने के कारण होता है या प्लासेंटा से ब्लड सर्कुलेशन जो बच्चे को जाना चाहिए वो नहीं जा रहा होता है, बच्चे का वज़न कम हो जाता है क्योंकि बच्चे को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलते हैं। और जो दूसरा एक कॉमन कारण है कि माँ का न्यूट्रिशन ही पूरा नहीं हो रहा है, यानी कि माँ को ही खाने को नहीं मिल रहा है, जो कि बहुत ही लोअर, अ, स्तर के लोगों में देखा जाता है जहाँ के खाने की कमी होती है, तो ऐसी स्थिति में बच्चा भी कमज़ोर पैदा होता है क्योंकि माँ को नहीं मिल रहा है तो डेफिनेटली बच्चे को भी नहीं मिलेगा। लेकिन यदि माँ अच्छे से खा पी रही है और बच्चे को नहीं मिल रहा है डेफ, तो फिर वो प्लासेंटा का प्रॉब्लम होता है, इंटरनल प्रॉब्लम है, तो वो हमें रंगीन सोनोग्राफी से कलर डॉपलर से पता चल जाता है। अब दूसरा असेसमेंट ये किया जाता है कि जो बच्चा अभी है उसका एग्जैक्ट वज़न अभी कितना है। जब भी बच्चे का वज़न 2.5 किलो के नीचे होता है तो उसे लो बर्थ वेट में काउंट किया जाता है और इसके अलावा 2 किलो से कम हो तो वेरी लो बर्थ वेट हो सकता है और 1.5 किलो से भी कम है तो वो काफ़ी सीरियस स्थिति हो सकती है। तो एग्जैक्ट एस्टिमेशन ऑफ वेट ज़रूरी है आगे का डिसीजन लेने के लिए। साथ ही साथ ये भी देखा जाता है कि बच्चे के चारों तरफ पानी कितना है। यदि पानी बहुत कम है, सूख गया है, तो हम फिर अर्जेंटली हमें डिलीवरी का डिसीजन लेना होता है, क्योंकि जब पानी नहीं होता है तो बच्चे को घूमने की जगह नहीं मिलती है और बच्चे का जो आंवल नाल है, अम्बिलिकल कॉर्ड है, वो कंप्रेस होने का खतरा पैदा हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन और रुक जाता है और बच्चे की डेथ होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। तो यानी कि यदि आपका जो, अ, महीना है, नौवां महीना चल रहा है, यानी कि अगर 36 वीक्स के ऊपर है और बच्चे का वज़न कम है और उसका पानी भी कम है, तो फिर हमें अर्जेंटली उसकी डिलीवरी करवा लेनी चाहिए और ऐसी स्थिति में जनरली सिजेरियन सेक्शन यानी कि ऑपरेशन से डिलीवरी ही एडवाइस की जाती है। दूसरा, यदि बच्चे का ब्लड फ्लो भी नहीं मिल रहा, यानी कि कलर डॉपलर में ऐसा पाया गया है कि बच्चे का फ्लो आगे नहीं जा रहा, उल्टा बह रहा है, यानी रिवर्स डॉपलर फ्लो आ रहा है, तो डेफिनेटली वो एक अर्जेंट इंडिकेशन है कि जहां हमें डिलीवरी प्लान करनी पड़ती है। ऐसी स्थिति में इस बात को इग्नोर किया जाता है कि बच्चे का वज़न कितना है, जितना भी वज़न हो, लेकिन यदि आई यू जी आर है और रिवर्सल ऑफ फ्लो आ रहा है, यानी कि खून का फ्लो का डायरेक्शन उल्टा आ रहा है, तो फिर डेफिनेटली डिलीवरी करानी ही होती है। ऐसी स्थिति में हमें ये समझना चाहिए कि बच्चे को एन आई सी यू यानी कि नर्सरी में भेजने की ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि बच्चा कमज़ोर होता है, मैच्योर नहीं होता है और कई बार बाहर आने के बाद बच्चे को सांस लेने में तकलीफ़ हो सकती है या न्यूट्रिशन नहीं मिलने के कारण, बहुत ज़्यादा कमज़ोर होने के कारण वो जो एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं उनको फेस नहीं कर पाता, तो ऐसी स्थिति में उसे एन आई सी यू में रखना ही सुरक्षित होता है। तो ये मेंटली ज़रूर प्रिपेयर हो जाएं कि जब भी ऐसी कोई स्थिति बनती है तो बच्चे के एन आई सी यू में जाने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और जनरली दो से तीन दिन तक उसे ऑब्जर्वेशन के लिए रखा जाता है और यदि सब ठीक रहता है तो बच्चे को माँ के पास शिफ्ट कर दिया जाता है। तो आपको यदि ये बताया गया है कि आपके बच्चे का वज़न कम है तो डेफिनेटली आपको एक रंगीन सोनोग्राफी करवानी चाहिए और उसके हिसाब से डॉक्टर से कंसल्ट कर कर डिसीजन लेना चाहिए। और यदि मैच्योरिटी पूरी हो गई है यानी थर्टी फोर वीक प्लस आ रहे हैं तो डेफिनेटली आप डिलीवरी प्लान कर सकते हैं, क्योंकि जब बच्चा बाहर हमारे हाथ में आ जाता है तो डॉक्टर्स उसको अच्छे से संभाल पाते हैं, उसकी अच्छे से केयर कर पाते हैं और उसका पूरा ध्यान रख पाते हैं और बच्चे को बचाया जा सकता है। क्योंकि जब पेट के अंदर बच्चा होता है तो बार-बार चेक नहीं किया जा सकता, तो एग्जैक्ट स्थिति का अनुमान नहीं लगा सकते और ऐसी स्थिति में कई बार बच्चे के पेट के अंदर डेथ हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में लैंड अप ना करें, डिसीजन जल्दी लें, फास्ट लें और डॉक्टर से सलाह, डॉक्टर के टच में रहिए और डॉक्टर जैसा आपको एडवाइस करते हैं उन पर विश्वास कीजिए और डिसीजन लेने में मदद कीजिए ताकि आप और आपका बच्चा सुरक्षित रहे। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।